असलाम एलेकुम हादरीन मैं डॉक्टर सहीर सिराजवदीन डिरेक्टर अलाफा हॉस्पिटल के जानिब से मुखातिब हूँ मैं सीनियर सर्जिन और जनरल सर्जिन लैप्रोस्कोपिक सर्जिन हूँ यहां पे और आज तक अल्ला के फजल कैरम से हर कॉंप्लिकेटर मुश्कि आपरेशन करते आये हैं हमारी सर्जिकल टीम और अनिस्टिशिया टीम काफी ज्यादा अच्छी रहने की और इसके सपोर्ट की वजह से काफी ज्यादा मुश्किल से आपरेशन भी हम अन्जाम दे रहे हैं और यहां पे आईस्यू एमजी के टीम काफी ज्यादा अच्छे ह मरीज़ों को इलाज के लिए काफी ज्यादा सहुलियत है अब रहा हॉस्पिटल के तालोग से एक मिनी कॉर्परेट हॉस्पिटल है यह हॉस्पिटल दो हुजार दो जनुरी को इनागरेशन किया गया है और अब तक हमारी पुरी फैमिली और पुरे कई डॉक्टर्स इस हेल् खिदमत अंजाम दे रहे हैं और अंडर वन रूफ मतलब यह कि एक च्छट के नीचे हर मर्स का इलाज का इंतिजाम बावी स्वी अन्वर्सिरी या सालगिरा के मौके पर एक फ्री कांप का इंतिजाम किया गया है हर फ्रैडे तीन से छे बज़े तक हर तरह की इन्वस्टि में पूरे कंसल्टेंट्स का भी चार्जिस नहीं लिया जाएगा इसके लिए हॉस्पिटल में हर डिपार्टमेंट के लिए एक्स्पिरियेंस और खाबिल डॉक्टर्स का इंतिजाम है जैसा कि डॉक्टर सेयद सिराजुदीन सेनियर और लाप्रोस्कोपिक सरॉजन डॉक कंप्लीट नियॉरोलोजी टीम के साथ डॉक्टर निसार यहाया जनल फिजिशन डॉक्टर बाचसित साहब पर्मानॉलिजिस्ट डॉक्टर प्रवीन कुमार सीनियर काडियोलिजिस्ट और कई खाबिल और एक्स्पिरियंस डॉक्टर्स इस में खितमात में अंजाम दे रह है जैसा के और्टोपेडिक्स, पल्मनालोजी, काडियोलोजी, क्रिटिकल केर, आक्सिडेंट्स वहरा इसके लिए तकरीबन इंशुरेंस कंपिनीज भी इस हॉस्पिटल से जुड़े हुए हैं जिसमें मरिजों को कैशलेस याने के हॉस्पिटल को कुछ भी पेमेंट करने की जरूद नहीं है, यहां पर निफरोलोजी और डियलेसिस का भी काफी शानदार डिपार्टमेंट हैं जिसमें 24 घंटे डियलेसिस किया जा रहा है और आरकशली के तहट मरिजों को फ्री डियलेसिस भी बहुत अच्छा किया जा रहा है, इन्शाललह आग सब के ताहून से हम और आगे बढ़ कर खौम की और अच्छी खिदमत करने का इरादा रख रहे हैं, हम शुरू करे थे फारुखी नसिव होम से मोगलपुरा पे, पहुंचे अल्फा हॉस्पिटल मोगलपुरा पर और इन्शाललह एक बहुत बड़े अन्दास का हॉस्पिटल आने वाला है, अल्फा हॉस्पिटल अत्तापूर, जो काफी जियादा सहुलियत के साथ, शहर के मशूर डॉक्टरों के टीम के साथ, बहुत ही नॉमिनल याने कम चार्जस पे कॉपरेट हॉस्पिटल का इलाज होगा, इन्शाललह. मैं दॉक्टर नवीद सिराज, कोल्ड सीटी में पिछले 30 से मैं अपने सर्विसेस दे रही हूँ, इनिशली आप स्टार्टेड, मैं जादतर हर खिसम की डेलवरी केस को हैंडल कर सकती हूँ, हर तरीखे की डेलवरी केस को हैंडल करते वे आई हूँ, अब जैसा बढ़ गई है, उस हिसाब से मैं जादतर हाई रिस केस पे फोकस कर रही हूँ, जैसा कि बहुत जादा कॉंप्लिकेटिट केस हैं, वसे पेशिंस को इमीडियेट लाओं दुसरे बड़े कॉर्पेरेट सेटप में बहुत जादा खर्चे में होना पड़ता, याने तो इमीडियेट सर्विस कॉंप्लिकेटिट केसिस को देने के उपर फोकस कर रही हूँ, और साथ बसाथ खास तरफ से प्राइमी डेलिवरी जो पैलन डेलिवरी के पेशिंस हैं, उनके तरफ भी खास तरफ से तबज़ दे रही हूँ, इसलिए के पैलन बच्चियां जो रहते बहुत जादा नाजुक है और हैबत खाये रहते हैं, तो उनको किस तरफ से हम बगर एक डेलिवरी को तकलीव दे अंजाम ने देते हुए, खुशुमार रास्ता बताते हुए, पैनलेस डेलिवरी और सुप फैसिलिटीज रखते हुए, उनको कम से कम तकलीव से सहथ मन डे जादा बढ़ चुकी है, आज देख रहे हैं कि ने ने बच्चियों को मतलब कम उमर बच्चियों को PCOD हो गया और ठायराइड्स हो गया, जिसके वज़े से प्रेगनेंसी बहुत जादा डिले हो जारी, उसमें भी हम अच्छे से अच्छा इलाज करके प्रेगनेंसी का प्रेगनोस्टिक लाप्रोस्कोपी, जो पेशिंस बहुत मद्बूर होके आईवीएफ की तरफ रुख लेने का कोशिच करते हैं, उनको भी हम ये बता रहे हैं कि अभी आईवीएफ आप मत जाईए, इस वेरी एक्सपेंसिव प्रोसेस, तो उसमें हम किस तरीखे से लाइ करने के लिए, डाइगनोस्टिक लाप्रोस्कोपी, जो के एक मारी फाइनल ट्रीटमेंट है, प्राइमरी इंफर्टलिटी के वास्ते, उसमें भी काफी डिसकाउंट देके, ओनली 30,000 पाकेज रख दी हूँ, ये सिरफ एक अवेरनेस लाने के वास्ते, इसमें ये नहीं है कि हम कोईच कॉम्परमाइज कर रहे हैं, ट्रीटमेंट का, ये नहीं है, मैं कंसर्टन हूँ, इसलिए मैं चार्जस नहीं ले सकती हूँ, हॉस्पिटल मेरा है, उसमें हर तरीखे से मैं ताउन कर सकती हूँ, इस ओनली फो आवेरनेस के, वी कैंड गो दनाचरल वे फॉर इ लानी के इशूज है, ब्लीडिंग इशूज है, उनको कंपलसरी इस्ट्रेक्टिमी है, तो उसमें भी हम बहुत जादा ताउन कर रहे हैं, और दुसरे प्रॉब्लम्स है, रहम के प्रॉब्लम्स, कमजोरी के प्रॉब्लम्स, उसके भी लेटेस टेकनोलोजी लेजर प्रॉब्लम्स